बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, जय श्री राधे। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर Karishma Kaushik और आप सभी दर्शकों का astro tak चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल को आप सब देख सकते हैं Facebook और यूट्यूब से, तो like, comment, share, follow, subscribe ज़रूर करें। और आज हम बात करेंगे रमा एकादशी की। रमा एकादशी जो मनाई जाती है कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि पर मनाई जाती है। यानी अगर हम बात करें ठीक धनतेरस से एक दिन पहले जो है रमा एकादशी मनाई जाती है। इसके बाद बीच में द्वादशी होती है और फिर त्रयोदशी यानी दीप महोत्सव आरंभ होता है और त्रयोदशी का जो धनतेरस है उस दिन मनाया जाता है। वहीं पर अगर हम रमा एकादशी की बात करते हैं तो हर एक एकादशी जो है भगवान विष्णु जी से संबंध रखती है और कहीं ना कहीं भगवान विष्णु जी की तिथि एकादशी मानी जाती है। इस दिन ऐसा कहा जाता है यदि आप भगवान विष्णु जी की पूजा आराधना करते हैं तो बेहद आपको लाभ प्राप्त होता है। वहीं पर माता लक्ष्मी की भी पूजा आराधना की जाती है इस दिन। और इसके बाद जो है देव उठनी एकादशी जो कि कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि पर मनाई जाती है, इस दिन देव उठनी एकादशी मनाई जाती है। और इसके बाद जो है सभी तरह के मांगलिक कार्य आरंभ हो जाते हैं। भगवान विष्णु जी अपनी योग निंद्रा से जाग जाते हैं। तो ये एकादशी का महत्व अधिक माना जाता है क्योंकि ठीक दीपावली से एक दिन पहले मनाई जाती है। वहीं पर इस दिन ऐसा कहा जाता है यदि जीवन में किसी भी तरह के पाप से आप छुटकारा पाना चाहते हैं, किसी भी कष्टों से छुटकारा पाना चाहते हैं, घर में धन सुख समृद्धि प्राप्त करना चाहते हैं तो रमा एकादशी का व्रत बेहद खास माना जाता है। और इस दिन जो है पीले वस्त्र धारण करने चाहिए। इस बार जो ये व्रत पड़ रहा है 21 अक्टूबर 2022 का पड़ रहा है। और साथ ही साथ अगर देखा जाए तो इस दिन भगवान विष्णु जी की पूजा आराधना करेंगे, माता लक्ष्मी जी की पूजा आराधना करेंगे। संभव हो तो इस दिन तुलसी का पौधा अपने घर में ज़रूर लगाएं। इसके साथ साथ इस दिन जो है भगवान शाली संभव हो तो इस दिन भगवान शालिग्राम की भी पूजा आराधना ज़रूर कर लें। इसके साथ साथ माता लक्ष्मी की इस दिन उपासना करना बेहद खास माना जाता है। इस दिन यदि माता लक्ष्मी की उपासना की जाए तो लाभ प्राप्त होता है, धन में आपको कहीं ना कहीं बढ़ोतरी होती है, घर में सुख समृद्धि आती है। और इस दिन जो है यदि आप भगवान विष्णु जी को पीले फल, पीले फूल और साथ साथ पीले वस्त्र अर्पित करते हैं, पीला चंदन अर्पित करते हैं तो आपके जीवन में भी खुशहाली आती है। इस दिन जिन कन्याओं का विवाह नहीं हो रहा है वो इस दिन भगवान विष्णु जी की पूजा आराधना ज़रूर करें, पीले वस्त्र धारण करें, पीला मिष्ठान उनको भोग में ज़रूर लगाएं, चाहे वो बेसन का हलवा हो, चाहे बेसन से बना हुआ कोई भी मिष्ठान हो। ऐसा करने से आपकी जो मनोकामना है वो शीघ्र ही पूरी हो जाएगी। वहीं पर चावल खाना मना होता है, इस दिन चावल नहीं खाए जाते हैं, तो इस दिन चावल आपको सेवन नहीं करना है। खीर अगर आप बनाते हैं तो साबूदाने की खीर बना सकते हैं। इसके अलावा इस दिन जो है आप हलवा बना सकते हैं, खास आपके लिए माना जाएगा। और इस दिन विष्णु सहस्त्रनामावली का पाठ करें या फिर आप जो है ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जप करें, श्री सूक्त का पाठ करें। ऐसा करने से आपको शीघ्र ही लाभ प्राप्त होगा। तो फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय श्री राधे।